महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के बीच प्याज के दाम में इजाफा जारी है, लेकिन सियासी नुकसान के डर से केंद्र सरकार export बैन जैसे कदम से बच रही है। हालाँकि, सरकार ने नेफेड और एनसीसीएफ के जरिए बाजार भाव से लगभग आधे दाम पर पैंतीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक्री शुरू करके उपभोक्ताओं को राहत देने की कोशिश की है। चुनाव की वजह से सरकार के हाथ बंधे हुए हैं, ऐसे में इसका दाम पिछले वर्ष के मुकाबले बयालीस और दो वर्ष पहले की तुलना में करीब 145 फीसदी बढ़ चुके हैं। किसान अच्छे दाम का फायदा उठा रहे हैं, वो पुराने घाटे की भरपाई कर रहे हैं। किसानों का साफ कहना है कि विधानसभा चुनाव न होता तो अब तक सरकार export बैन लगा चुकी होती। किसानों का दावा है कि प्याज उत्पादन की लागत अठारह रुपये प्रति क्विंटल तक आती है। ऐसे में इस साल के भाव उन्हें ठीक मिल रहे हैं। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के मुताबिक 20 अक्टूबर को देश में प्याज का mandi bhav तीन हजार आठ सौ उनहत्तर दशमलव आठ चार रुपये प्रति क्विंटल रहा, जो पिछले साल की इसी तारीख को सिर्फ दो हजार सात सौ बाईस दशमलव दो चार रुपये प्रति क्विंटल था, जबकि 20 अक्टूबर 2022 को देश में प्याज का थोक दाम सिर्फ एक हजार पाँच सौ बयासी दशमलव चार दो रुपये प्रति क्विंटल ही था। यानी इस साल किसानों को अच्छी कमाई हो रही है। देश के सबसे बड़े प्याज उत्पादक सूबे महाराष्ट्र की मंडियों में थोक दाम रिकॉर्ड बना रहा है। सोलापुर में अधिकतम थोक भाव पाँच हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार 21 अक्टूबर को सूबे की उनसठ मंडियों में प्याज की नीलामी हुई, जिसमें से 50 मंडियों में अधिकतम थोक दाम चार हजार रुपये प्रति क्विंटल से अधिक रहा। बाजार जानकारों का कहना है कि जब देश के 43 फीसदी प्याज उत्पादन करने वाले राज्य में थोक दाम इतना रहेगा तो उपभोक्ताओं को कैसे सत्तर रुपये से कम दाम पर प्याज मिलेगा। कुछ मंडियों में थोक दाम पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल और उससे अधिक तक पहुंच गया है। सोलापुर में 21 अक्टूबर को तैंतालीस हजार सात सौ तैंतीस क्विंटल प्याज की आवक हुई। इसके बावजूद अधिकतम दाम पाँच हजार पाँच सौ और न्यूनतम दो हजार पाँच सौ रुपये रहा। सबसे बड़ा उत्पादक होने के कारण महाराष्ट्र से ही प्याज के दाम का रुख तय होता है।
महंगाई पर लगाम लगाने के लिए केंद्र सरकार अलग अलग राज्य के शहरों में पैंतीस रुपए किलो की दर से प्याज बेच रही है।
इस समय राज्य की अधिकांश मंडियों में आवक घट गई है, जिसकी वजह से दाम में तेजी बरकरार है।
साथ ही वह ओपन मार्केट में बफर स्टॉक से प्याज भी जारी कर रही है।
अभी तक मंडियों में ज्यादातर रबी सीजन का स्टोर किया हुआ प्याज किसानों में नाराजगी है।
इससे प्याज उत्पादक किसानों में रहा है।
दाम बढ़ने की एक वजह प्याज उत्पादन में कमी भी है।
किसानों का कहना है कि बफर स्टॉक से प्याज जारी करने के चलते इसके थोक कीमत में
ब्यूरो रिपोर्ट, मार्केट टाइम्स में गिरावट आई।